नेता वोट तो लेते हैं हरियाणा की जनता से, वोट लेके चंडीगढ़ जाके बैठ जाते हैं। जब हरियाणा के लोगों को ज़रूरत होती है, मेरी माताओं बहनों को ज़रूरत होती है, हमारे किसान भाइयों को, बुजुर्गों को ज़रूरत होती है, तब उनको चंडीगढ़ भागना पड़ता है।
इतने कर्मठ पंजाब की और एक कर्मठ हरियाणा की किराए की राजधानी क्यों? एक संपूर्ण राज्य का दर्जा उनको मिलना ही चाहिए, क्योंकि ये ऑफर हमारे साथ हिमाचल को भी मिला था। हिमाचल की भी राजधानी चंडीगढ़ ही थी, लेकिन वहाँ के नेताओं ने दूरदर्शिता दिखाई।
वकालत करने के लिए जाते हैं यहाँ से पढ़ने के लिए, हाई कोर्ट के लिए प्रैक्टिस करने के लिए वो सस्ते से सस्ता रूम ढूंढते हैं। उस कमरे में क्या उनको सुविधा मिलेगी और क्या वो अपना कोर्ट केस ड्राफ्ट करेंगे, क्या वहाँ पर वकील बेचारा उसको पिटिशनर को दिलाएगा।
राजधानी हमारी हरियाणा में बनती है, हमारी विधानसभा हरियाणा में आएगी, तो नेताओं को कैसे मौका मिलेगा चंडीगढ़ भागने का? अगर वोट हमारे लिए हैं तो हमारे बीच में रह के हमारे लिए काम करें ना।
तो अगर ये ढाई सौ लोग हरियाणा के बीच में बैठ जाएं, आ जाएं, तो हमारे ढाई करोड़ की पब्लिक को चंडीगढ़ में जा कर के, यूटी के अंदर जा कर के रेवेन्यू जनरेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा रेवेन्यू तो वहाँ चला जा, चला जाता है। हमारे स्टेट की जेबें जो खाली होती हैं, फिर हम वहाँ पे शॉपिंग भी करते हैं और हमारा एक बार का चक्कर दस हज़ार रुपये से कम का तो किसी का पड़ता नहीं है।
जितने बड़े लोग हैं, एमएलए, एमपी उस टाइम के भी थे, वहाँ सबकी कोठियाँ हैं, वो रह रहे थे। उन कोठियों के लिए, उन सबको चलाने के लिए वहाँ कर्मचारी और कर्मचारी पैसा जनरेट कर रहे थे। तो चंडीगढ़ को बाबुओं का शहर कहा जाता था।
सभी हरियाणा वासियों से अपील करते हैं हम लोग, ये लड़ाई कोई तीन महिलाओं की या दो चार हमारे ऑफिसर लगे हुए उनकी लड़ाई नहीं है, ये पूरे हरियाणा के सम्मान की लड़ाई है। हम इतना बड़ा क्षेत्र होके, इतने हरियाणा के क्रांतिकारी लोग होके, पढ़े लिखे लोग होने के बाद हमारे पास हमारी राजधानी नहीं है।
उस शहर को बसाना एक टारगेट था, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था कि बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे गांवों को वहाँ से उजाड़ना, एक प्लान्ड सिटी बनाना और उस प्लान्ड सिटी में नए लोगों को बसाना। तो ये सरकार के सामने प्रोजेक्ट था और उस प्रोजेक्ट में उसको में सफलता सरकार को कब मिलती? सरकार किसान को तो वहाँ से उठा रही थी।
जो भी आपके जो विधायक बनने वाले हैं, वोट मांगने आते हैं, उनके सामने ये मुद्दा रखें कि क्या आप इसका समर्थन करते हैं, उनसे वीडियो बनवाएं, उनसे पूछें कि क्या आप अपने हरियाणा में हाई कोर्ट और अपनी राजधानी चाहते हो। तो जितने भी विधायक आपके दरवाजे पे आते हैं वोट मांगने, उनसे पूछें। आज ही हमारे पास मौका है उनसे हाँ भरवाने का।
और गुड़गांवा के तर्ज पे हम हरियाणा के अंदर एक नया शहर बसता हुआ देखना चाहते हैं। अब तर्ज गुड़गांवा की क्यों है? गुड़गांवा का मतलब है रोजगार।
पूरे हरियाणा की नज़र चुनाव पर टिकी हुई है। वहीं ये तीन जो महिलाएं हैं, त्रिमूर्ति जो है, वो एक खास मुद्दे को लेकर, पूरे हरियाणा की जनता से जुड़े मुद्दे को लेकर गांव-गांव, घर-घर, गली-गली जा रही है। आज हम आपको बताएंगे कि आखिरकार ये त्रिमूर्ति चुनाव के दौरान भी क्यों लोगों की समस्याओं को उठा रही है, ऐसी क्या खास बात है जो ये पूरे हरियाणा की आवाज़ बनी हुई है और उस आवाज़ को बुलंद करना चाहती है। इसी मुद्दे पे हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ तीनों खास त्रिमूर्ति हमारे साथ मौजूद है।
सबसे पहले हम बात करेंगे बिमला जी की। बिमला जी, अपनी धरती अपनी राजधानी पर कमाल की बात है, होना भी चाहिए, क्योंकि कोई भी किसी भी चीज़ की डिमांड करता है तो हमेशा अपने घर से शुरुआत करता है। तो क्या वजह है इस मुद्दे की और कब से आप इसको लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं और कहां तक आप सफल हुए?
सबसे पहले तो आपके दर्शकों को, Bindas Haryana के दर्शकों को मेरा नमस्कार।
जी।
तो अजय लोहान जी, आ, आप भी कई दिन से इस चीज़ को नोटिस कर रहे हैं, आपके संज्ञान में भी है, और ये लगभग हमने एक साल पहले ये जनहित का मुद्दा शुरू किया था, क्योंकि हमने भी इसके टाइमिंग ये देखी थी कि इस टाइम पर अगर कोई मुद्दा है तो उसको सुना जाता है, ज़्यादा सजगता से सुना जाता है कि इस वक्त अगर पब्लिक के, जनता के होठ भी हिलते हैं तो पॉलिटिशियंस उसको सुनते हैं। उसके बाद में पौने पाँच साल आपको पता ही है कि पॉलिटिशियंस नहीं सुनते हैं। तो इस वक्त हमारे जो भावी विधायक हैं हमारे द्वार पर हैं, यानी जनता के बीच में हैं। तो इस वक्त हमने ये एक साल से सही समय चुना है। पहले लोकसभा चुनाव थे और अभी विधानसभा चुनाव हैं, और चाहे चुनाव आयोग अपने चुनाव अपनी सुविधा के हिसाब से चाहे सात चरण में कराए चाहे पंद्रह चरण में कराए, पर एक मतदाता और एक नेता के तौर के ऊपर चुनाव दो ही चरण में है कि एक बार वो चुनाव से पहले हमारे चरण में और फिर अगले पौने पाँच साल हम उनके चरण में।
जी बिल्कुल, कहा जाता है हरियाणा में पौने पाँच साल तक जनता जो है नेताओं के चरणों में रहती है और केवल कुछ ही समय के लिए नेता जनता के चरणों में।
जी, तो हमने भी आपदा में अवसर ढूंढा और ये सोचा कि इस वक्त हमारी ये जो आइडिया है ये ज़्यादा फर्टाइल रहेगा, ज़्यादा सुनेगा। और अगर मान लो कि पॉलिटिशियंस हमारे बीच में होंगे तो हमारे पास कुछ मुद्दे भी तो हों बताने के लिए कि आप हमारी पौने पाँच साल किस प्रकार से सेवा करेंगे, तो हमारे पास कोई एजेंडा भी होना चाहिए। तो ये जो एजेंडा है, जनहित का जो मुद्दा है, अपनी राजधानी, अपनी हाई कोर्ट, अपनी धरती पर, तो आपको सबको ये पता ही है कि सत्तावन साल हो गए हमारे हरियाणा को बने हुए और अभी भी हम किराए के घर में हैं। किराए का घर का मतलब हमारी राजधानी जो है वो किराए की है। अब इसको बहुत ही आसान भाषा में मैं यूँ समझाऊंगी कि आज के दिन हरियाणा के अंदर बीजेपी की सरकार है, पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार है और चंडीगढ़ के अंदर कांग्रेस पार्टी की सरकार है। तो वो तीन अलग स्टेट हैं। ये ज़्यादा आसानी से राजनीतिक भाषा में समझाया जा सकता है। अदरवाइज़ ये कभी नहीं होता पूरी धरती के अंदर कि किसी सूबे की राजधानी में अलग सरकार हो और सूबे में अलग सरकार हो। तो ये समझने के लिए ये आसान भाषा है, क्योंकि चंडीगढ़ जो है वो केंद्र शासित प्रदेश है, पहले दिन से ही वो यूटी है, तो वहाँ पर हमारा कोई राजनीतिक और या कोई प्रशासनिक कंट्रोल नहीं है। दूसरी बात ये है कि वो चंडीगढ़ सात बाय सात किलोमीटर का छोटा सा एक एरिया है जिसमें तीन स्टेट्स की राजधानी है, चंडीगढ़ की खुद की, पंजाब की और हरियाणा की। तो इतना मेहनत कश हरियाणा और इतना हमसे भी मेहनत कश हमारे जैसा या हमसे कम ज़्यादा पंजाब है, ये दोनों के साथ में ये मजाक है कि उन दोनों की इतने कर्मठ पंजाब की और एक कर्मठ हरियाणा की किराए की राजधानी क्यों? एक संपूर्ण राज्य का दर्जा उनको मिलना ही चाहिए, क्योंकि ये ऑफर हमारे साथ हिमाचल को भी मिला था। हिमाचल की भी राजधानी चंडीगढ़ ही थी, लेकिन वहाँ के नेताओं ने दूरदर्शिता दिखाई और या यूँ लगा लो कि उनको अपनी पब्लिक के प्रति लगाव था, तो उन्होंने पहले दिन से ही 1970 में, इकहत्तर में ही पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त कर लिया। और आज वो 6% हिमाचल जीएसटी देने के बाद भी 8% ही गरीबी रेखा से नीचे है, जबकि हम हरियाणा के 17% से नीचे तो हमारी कभी जीएसटी आई नहीं है, 22-23% तक की भी गई है। उसके बावजूद भी हम सरकारी आंकड़े ट्रिपल पी के अनुसार 65% लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं और लगभग 38%, 37.4% हम अनएम्प्लॉयड हैं, नशा भी बहुत ज़्यादा है। तो आज प्रदेश के अंदर जो समस्याएं हैं उनको देखते हुए, तो इसका जब हमने ये ढूंढा कि हमारी देश की 2% जनसंख्या अगर 17% जीएसटी देने के बाद भी अगर हम 65% गरीबी रेखा से नीचे हैं तो इसका मेजर कारण क्या है? तो मेजर कारण, एक सबसे बड़ा कारण ये मिला कि 250 लोग चंडीगढ़ में बैठ के, अगर विधानसभा है तो ही तो सेक्रेटरीट वहाँ है ना, विधानसभा और सेक्रेटरीट वहाँ है तो ही तो जुडिशरी वहाँ पे है ना। तो अगर ये 250 लोग हरियाणा के बीच में बैठ जाएं, आ जाएं, तो हमारे 2.5 करोड़ की पब्लिक को चंडीगढ़ में जा कर के, यूटी के अंदर जा कर के रेवेन्यू जनरेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा रेवेन्यू तो वहाँ चला जा-, चला जाता है। हमारे स्टेट की जेबें जो खाली होती हैं, फिर हम वहाँ पे शॉपिंग भी करते हैं और हमारा एक बार का चक्कर दस हज़ार रुपये से कम का तो किसी का पड़ता नहीं है। जाते किस कारण से हैं? नेताओं से मिलने, अफसरों से मिलने या हम जुडिशरी के काम के लिए। अब जुडिशरी का काम ही लगा लो आपकी, हमने इस मुद्दे में एक हाई कोर्ट का भी मसला रखा। हाई कोर्ट का मसला क्यों रखा? क्योंकि पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट जब बनी थी शुरू में, जब चंडीगढ़ नया शहर बसा था तभी ये बनी थी, तब इसमें दो सौ ढाई सौ लोगों के बैठने की कैपेसिटी थी। आज वहाँ पे अकेले हरियाणा हरियाणा के तेईस हज़ार रजिस्टर्ड वकील हैं। जब वकीलों के ढाई सौ लोगों के बैठने की जगह तेईस हज़ार रजिस्टर्ड लोग हो गए और अनरजिस्टर्ड की तो कोई काउंट ही नहीं है, गिनती नहीं है। तो अगर वकीलों के बैठने की ही जगह नहीं है तो हियरिंग कहाँ पे होगी? हियरिंग नहीं होगी तो डिसीजन नहीं आएंगे, फिर क्या आएगा? फिर आती है एक नई तारीख। और लगभग उन्नीस सौ साठ बासठ के मुकदमे आज तक भी वहाँ पे पेंडिंग है, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट ने पेंडेंसी लिस्ट मांगी थी थोड़े दिन पहले।
जी बिल्कुल, इसीलिए इसलिए वो मुद्दा सुनने को मिलता है तारीख पर। तारीख आएंगे आपके पास। हमारे साथ हर्षिता मलिक जी भी मौजूद है। मैडम जी, अगर हम बात करें समस्या, हरिता मलिक जी, समस्याओं की, परेशानियों की, कठिनाइयों की, तो तमाम तरह की बातें इन्होंने बताई हैं कि जनता को आखिरकार वजह परेशानी क्यों उठानी पड़ रही है। तो क्या मानते हैं, क्या आप केवल त्रिमूर्ति जो है वो इस मुद्दे का समाधान करवा पाएंगी? क्योंकि तमाम हरियाणा के लोग अपनी समस्याओं को लेके, अपनी मांगों को लेके आवाज़ बुलंद करते रहे हैं, लेकिन आखिर में मिलते हैं लठ। तो ऐसे में आपको क्या लगता है केवल तीन महिलाएं जिस आवाज़ को बुलंद करने निकली हैं वो सिरे पहुंचेगा?
जिस काम को पूरा करने का बीड़ा महिलाएं उठाती हैं, किसी घर को चलाने का हो, देश को चलाने का हो या कहीं और, वो काम कभी असफल नहीं हुआ और ये भी असफल नहीं होगा। लेकिन ये साझा प्रयास हमारा तीनों का नहीं है, हमारे साथ आप जैसे लोग, बहुत सारे जज, ये कोर्ट में एडवोकेट्स या और आम जनता, ये सभी का मुद्दा है और इसे एक हम जन मुद्दा बनाएंगे, हम त्रिमूर्ति का मुद्दा नहीं रखेंगे, ये जनसाधारण का मुद्दा है और इसे इतना ही साधारण बनाया जाएगा कि हर आदमी के समझ में आए। तो अभी तो ये प्रथम चरण में है जिसमें हम अपने अपने जो है दे रहे हैं सभी नेताओं को कि भैया हमारी भी एक मांग है, ये हमारे पूरे हरियाणा की मांग है, इसको पूरा कीजिए। तो जब प्रथम चरण में है तो अंतिम चरण तक भी पहुंचेंगे और सफलता भी प्राप्त करेंगे। ऐसा तो नहीं हो सकता कि हमारी बातों की संवेदनशीलता को सरकार नहीं समझेगी, नेता ज़रूर समझेंगे। और सभी को हमने जो है अभी अपने मेमोरेंडम दिए हैं।
जी, मेमोरेंडम दिए हैं, लेकिन हरिता जी अगर हम बात करें समाधान की, तो आपको क्या लगता है कितना ज़रूरी है ये समाधान होना? जिस प्रकार से अभी बिमला जी ने बात कही कि हज़ारों लोगों को, लाखों लोगों को चंडीगढ़ भागना पड़ता है, बहुत ज़्यादा पैसे की इन्वेस्टमेंट होती है, टाइम सबसे बड़ी कीमती चीज़ है वो खर्च होता है, और सबसे बड़ी बात एक बार जाने से जब समाधान नहीं होता तो हो सकता है कि तारीख पर तारीख मिलती रहे। तो किस प्रकार से देखते हैं, क्योंकि हरियाणा के लोग कहा जाता है कि बड़े भोले भाले होते
चंडीगढ़ शहर को जब बसाया गया था तो उस शहर को बसाना एक टारगेट था, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था कि बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे गांवों को वहाँ से उजाड़ना, एक प्लान्ड सिटी बनाना और उस प्लान्ड सिटी में नए लोगों को बसाना। तो ये सरकार के सामने प्रोजेक्ट था और उस प्रोजेक्ट में उसको में सफलता सरकार को कब मिलती? सरकार किसान को तो वहाँ से उठा रही थी, नया शहर बसा रही थी। नया शहर कौन बसाएगा? जिसके पास पैसा होगा जेब में। पैसा जिसका बिजनेस सेटल था वो आदमी तो जाएगा नहीं। तो सबसे पहला जो था कि भाई पंजाब और हरियाणा की राजधानी उसको बना दो, वहाँ कर्मचारी आएंगे, रेवेन्यू जनरेट होगा, वो लोग रहेंगे तो उनके साथ व्यापार भी आएगा। और जितने बड़े लोग हैं, एमएलए, एमपी उस टाइम के भी थे, वहाँ सबकी कोठियाँ हैं, वो रह रहे थे। उन कोठियों के लिए, उन सबको चलाने के लिए वहाँ कर्मचारी और कर्मचारी पैसा जनरेट कर रहे थे। तो चंडीगढ़ को बाबुओं का शहर कहा जाता था।
अब उसको खूबसूरत शहर कहते हैं, अलग बात है, लेकिन वो खूबसूरत है, लेकिन ये खासियत है उसकी कि वो बाबुओं का शहर कहा जाया करता और अब भी बाबुओं का शहर है और धीरे धीरे उस शहर की पहचान बदल रही है। वो बाबुओं के शहर से निकल के अपने अस्तित्व को पा रहा है।
तो आप जिस डिमांड को लेके चले हैं, जिस मांग को लेके चले हैं, आपको क्या लगता है ये नेता लोग आपकी सुनवाई करेंगे?
नेता लोगों को एक दिन ये ज़रूर हमारी डिमांड जायज़ लगेगी और वो इस पर करेंगे। क्यों? फिर वहीं आ जाते हैं कि हाई कोर्ट को वहाँ ले जाया गया, नया शहर बसाना था। नया शहर तब बसेगा जब आम जन उस शहर से जुड़ेगा। ऐसे ही राजधानी उसको बनाया गया, क्योंकि राजधानी में आपका सेक्रेटरीट बनेगा, अदर ऑफिसेज बनेंगे, तो सभी वहीं जाएंगे, जाएंगे, रहेंगे और उस शहर को बसाएंगे, बसाने में योगदान देंगे। लेकिन अब जो है वो समय की डिमांड है, पर चंडीगढ़ पूरी तरह बस चुका है और पंजाब अपने बहुत सारे कार्यालय वहाँ से शिफ्ट करके मोहाली ले जा चुका है। उसी तर्ज पर हरियाणा ने अपने बहुत सारे कार्यालय पंचकूला में शिफ्ट कर दिए हैं। तो सेक्रेटरीट या फिर हाई कोर्ट क्यों नहीं अपनी धरती पर आ सकती? हाई कोर्ट में हमारे बहुत सारे युवा जो बच्चे हैं वकालत करने के लिए जाते हैं यहाँ से पढ़ने के लिए, हाई कोर्ट के लिए प्रैक्टिस करने के लिए वो सस्ते से सस्ता रूम ढूंढते हैं। उस कमरे में क्या उनको सुविधा मिलेगी और क्या वो अपना कोर्ट केस ड्राफ्ट करेंगे, क्या वहाँ पर वकील बेचारा उसको पिटिशनर को दिलाएगा। तो न्याय की बात है।
जी बिल्कुल, क्या क्या दिलाएगा आपके पास आएंगे। आ, तमाम नेताओं की मुश्किलें बढ़ाने पर आप तुली हुई हैं, आपको नहीं लगता कि चुनाव में अब तो नेताओं को वोट मांग लेने दीजिए? क्यों आप इस चुनाव के दौरान उनकी सांसें और फुला रही हैं?
नहीं नहीं, हम नेताओं की मुश्किलें बढ़ा नहीं रहे, हम उनके आसान कर रहे हैं। नेता वोट तो लेते हैं हरियाणा की जनता से, वोट लेके चंडीगढ़ जाके बैठ जाते हैं। जब हरियाणा के लोगों को ज़रूरत होती है, मेरी माताओं बहनों को ज़रूरत होती है, हमारे किसान भाइयों को, बुजुर्गों को ज़रूरत होती है, तब उनको चंडीगढ़ भागना पड़ता है। तो क्यों ना, क्यों ना
यही तो यही तो वजह है कि नेता तमाम जनता से पीछा छुड़ाने के लिए इतनी दूर जा रहे हैं और आप उनको कह रहे हैं कि नहीं दूर नहीं जाने देंगे, अब हमारे बीच में आइए।
हम यही चाहते हैं कि हम चेंज करना चाहते हैं, नेताओं को अपने आप को हम अलग रहने नहीं देंगे। जनता के बीच से, जनता से वोट लेके बने तो जनता के बीच में रहना होगा। राजधानी हमारी हरियाणा में बनती है, हमारी विधानसभा हरियाणा में आएगी, तो नेताओं को कैसे मौका मिलेगा चंडीगढ़ भागने का? अगर वोट हमारे लिए हैं तो हमारे बीच में रह के हमारे लिए काम करें ना। हमारे बुजुर्ग हैं फरीदाबाद से, पलवल से, नूह से, उनको कितना टाइम लगता है। कोई किसी को हाई कोर्ट का कोई केस है, एक दिन में सुनवाई नहीं हुई, कभी वकील छुट्टी पे है, तारीख पे तारीख मिलती है, तो कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो जब अपनी हाई कोर्ट होगी, अपना, अपने हरियाणा को एक मजबूती मिलेगी, हमारे हरियाणा के लोगों को रोजगार मिलेगा, माताओं बहनों को रोजगार। अभी अकेले कोई माता है गांव में कोई काम करती, वो नहीं जा सकती चंडीगढ़, चंडीगढ़ के नाम से ही डरती है, कहाँ मैं जाऊंगी, क्या, किस भाषा में मैं बात करूंगी, कहाँ खाना कहाँ खाना है। अपने हरियाणा के बीच में कहीं पे भी राजधानी होगी, अपना हाई कोर्ट होगा, तो वो अप मह, अपने आप को एक महफूज सोचेंगे कि हम अपनों के बीच में हैं, हम अपनी भाषा में बात कर सकते हैं। बहुत से गांव के लोग हैं, उनको हिंदी बोलने में थोड़ा सा परेशानी होती है, तो वो अपनी भाषा में अपने राज्य में सुरक्षित महसूस करेंगे। और जब हमारे हरियाणा, हमारे हरियाणा को अपनी राजधानी, अपना हाई कोर्ट मिलेगा तो हमारे हरियाणा को एक अलग पहचान मिलेगी। इसलिए, और आप कह रहे थे कि हम तीन ही महिलाएं, तीन महिला नहीं हैं, बहुत सारे पुरुष भी लगे हुए हैं और सभी हरियाणा वासियों से अपील करते हैं हम लोग, ये लड़ाई कोई तीन महिलाओं की या दो चार हमारे ऑफिसर लगे हुए हैं उनकी लड़ाई नहीं है, ये पूरे हरियाणा के सम्मान की लड़ाई है। हम इतना बड़ा क्षेत्र होके, इतने हरियाणा के क्रांतिकारी लोग होके, पढ़े लिखे लोग होने के बाद हमारे पास हमारी राजधानी नहीं है, हमारा हाई कोर्ट नहीं है।
जी
इसलिए मैं सभी से अपील करती हूँ कि सब लोग इसमें साथ दें, किसी भी पार्टी से जुड़े लोग हों, नेता हों, हम सबसे अपील करते हैं कि अब ये चुनाव आ रहे हैं तो सभी भाइयों अपने अपने क्षेत्र में जो भी आपके जो विधायक बनने वाले हैं, वोट मांगने आते हैं, उनके सामने ये मुद्दा रखें कि क्या आप इसका समर्थन करते हैं, उनसे वीडियो बनवाएं, उनसे पूछें कि क्या आप अपने हरियाणा में हाई कोर्ट और अपनी राजधानी चाहते हो, तो जितने भी विधायक आपके दरवाजे पे आते हैं वोट मांगने, उनसे पूछें। आज ही हमारे पास मौका है उनसे हाँ भरवाने का।
जी बिल्कुल, सुदेश गोयत जी ने बताया कि जो भी नेता आप लोगों के बीच में आते हैं उनसे ज़रूर पूछें। तो बिमला जी, क्या लगता है अब नेताओं से ये पूछने का टाइम है कि क्या आप इस मांग को पूरा करवाएंगे, या फिर नेताओं के सामने ये कहने का टाइम है वोट आपकी पक्की?
देखो, वो तो आपके द्वार पे पूछने आ ही रहे हैं बेचारे, सब कह ही रहे हैं कि पाँच साल हमारे को सेवा का मौका दो, हमारे लायक काम बताओ, तो हम उनके लायक बता रहे हैं कि आपके लेवल का काम तो ये है, आप ये काम कर दो, ये आपके लेवल को सूट करता है, क्योंकि ये आपके लेवल पे ही डिसीजन है। खैर एनीवे, मतलब किसी भी हम एक इसको अवेयरनेस कैंपेन के तौर पे लेकर के चल रहे हैं, पर डिसाइडिंग अथॉरिटी तो हमारे पॉलिटिशियंस ही हैं। तो जब जनता इसको एक जन आंदोलन बना लेंगे कि देखो कि कोई भी काम जो होता है वो दो ही तरीके से होता है, या तो हमारे राजनेताओं को हमारी जनता से प्रेम हो, लगाव हो, या फिर जनता का राजनेताओं पे दबाव हो। तो दोनों में से कोई भी सूरत हो जाए, चाहे वो प्रेम से कर दें, चाहे वो जनता के प्रेशर से कर दें, दो ही सूरत से ये इसका समाधान निकल सकता है। तो पब्लिक डिमांड अगर हो जाएगी, लोग अवेयर होंगे, कई बार पॉलिटिशियंस रिस्क भी नहीं लेते क्योंकि लोग अपने आप को कुछ इमोशनल कनेक्टेड मानते हैं चंडीगढ़ से कि चंडीगढ़ तो उसका नाम सिटी ब्यूटीफुल रख दिया, और वो भावनात्मक जुड़ाव महसूस करते हैं स्टेटस से कि हम तो मर ही जाएंगे अगर चंडीगढ़ हमारे पास नहीं रहेगा।
ब्यूटीफुल और स्टेटस से भी जोड़ते हैं। जी बिल्कुल, मतलब आप पूरे हरियाणा को सुख सुविधाएं देना चाहती हैं लेकिन नेताओं की मुश्किलें बढ़ाना चाहती हैं।
नहीं, मुश्किलें नहीं बढ़ा रहे। हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे भी नेता हों, हम उनकी इंटेंशन पे सवाल नहीं उठा रहे। बहुत सारों की राजनीति इसी वजह से भी ख़राब हो जाती है कि ये तो इसके लिए तो पॉलिटिकल पिकनिक है इस फलां फलां कैंडिडेट के लिए, और वो नहीं आ जा पाते पूरे पौने पाँच साल, वो पूरे पाँच साल आना जाना नहीं रख पाते, और वो अपने हलके से एब्सेंट रहने की वजह से उनकी राजनीति खराब भी तो होती है। बहुत सारे ऐसे भी हैं जो अपनों के बीच में रहना भी चाहते हो, लेकिन सारी मीटिंग्स वगैरह, विधानसभा सेशन वगैरह अटेंड करने के लिए उनको भी मजबूरन जाना पड़ता होगा। सब लोग तो एक जैसे नहीं होते, हो सकता है अपनों के बीच में कुछ रहना भी चाहते होंगे। लेकिन ये जो हम अभी ये जो अभियान चला रखा है तो इसमें ये सर्च अभियान है कि कौन से लोग ऐसे हैं। हरियाणा तीन भागों में बटा हुआ नज़र आ रहा है, हरियाणा बचाओ, हरियाणा को लुटवाओ और हरियाणा खाओ। तो जो यहाँ रहने की मंशा है, जो इस मुहिम के समर्थन में है, जो हरियाणा को बचाने के समर्थन में, हरियाणा बचाओ अभियान के समर्थक हैं वो, और जो सुनने के बाद में, समझने के बाद भी सोए हुए हैं, वो हरियाणा लुटवाओ जोन टू में है और हरियाणा खाओ तो आपको पता ही है फिर वो कौन से लोग हैं। तो लोहान साहब, ये जो इस वक्त हम यही है कि सभी से, हमारी जनता से भी ये अपील है कि वो चंडीगढ़ से जो भावनात्मक रिश्ता है, वो किराए की धरती है, उसका आप मोह छोड़ें और गुड़गांवा के तर्ज पे हम हरियाणा के अंदर एक नया शहर बसता हुआ देखना चाहते हैं। अब तर्ज गुड़गांवा की क्यों है? गुड़गांवा का मतलब है रोजगार, प्राइवेट सेक्टर का एम्प्लॉयमेंट, जो सरकारी सेक्टर से भी ज़्यादा रोजगार देता है। तो हमारे हरियाणा के बीच में अगर एक नया शहर बसेगा तो हमारा जो हिसार का एयरपोर्ट है, जो 18-19 बार आप लोग दिखाते रहते हो कि इतनी बार उद्घाटन कर करके सांसें ले रहा है, वो कब तक अपना अस्तित्व बचाएगा? तो वो काम में आए, वो विकसित हो, एक सौ बावन डी भी काम में आए। अब ये सारा हरियाणा इधर से देखो तो हाईवे, उधर से देखो तो हाईवे, तो ये हाईवे पर मतलब कि कोई यूटिलाइजेशन भी तो हो इसका कि इतने उपजाऊ ज़मीन को हमने दे करके हम 85% एग्रीकल्चर लैंड का हमने 62 बच गया है हमारे पास, उसके बावजूद भी हरियाणा गरीबी रेखा से नीचे क्यों है? इसका विकास क्यों नहीं हो पा रहा है? इसकी अपनी संस्कृति डेवलप क्यों नहीं हो पा रही? क्योंकि बॉर्डर स्टेट हमारी कल्चर है ही नहीं।
जी बिल्कुल, ये ये सबसे बड़ा कारण है। तीन कैटेगरी बांट दी है तो और तीन कैटेगरी में जो लास्ट की जो कैटेगरी है वो बड़ी खतरनाक बताई है, हालांकि नेता उसी कैटेगरी में आते हैं। क्या मानते हैं?
देखो, ये बात ठीक है कि हरियाणा खाओ ये बहुत बड़ी बात है, और ये मैं कहूँ या कोई और कहे, ये हमारे कहने की ज़रूरत ही नहीं है। समय समय पर मीडिया खुद ही एक्सपोज करता है, और ईडी और सीबीआई सरकारी एजेंसियां लगी हुई हैं, तो क्या ये हमारे कहने से साबित होगा? सरकार खुद ही साबित कर रही है, तो इसे ये साबित करने की ज़रूरत ही नहीं। लेकिन उसी सरकार से ये भी उम्मीद है कि इस मुद्दे की संवेदनशीलता को समझते हुए, और हरियाणा जो कि बेरोज़गारी में अव्वल है, उस समस्या के निदान के लिए भी ऐसे मुद्दे आवश्यक हैं, उनका निदान आवश्यक है। तो इस हमारे को संवेदनशीलता को समझें और राजधानी और हाईकोर्ट यहाँ अपनी धरती पर लाएं।
जी, यहाँ पे लाना चाहिए।
सुदेश जी, नेताओं की मुसीबतें बढ़ा रहे हैं, तीसरी कैटेगरी में उनको शामिल किया जा रहा है, तो आप लोगों को क्या लगता है कि अगर समाधान नहीं होता है तो आपका आगामी कदम क्या हो सकता है?
देखिए, हम आवाज़ उठाते रहेंगे और एक दिन अगर नेता नहीं मानते हैं तो फिर एक दिन जन आंदोलन शुरू हो जाएगा। हम तो वैसे भी नाम ही हमारा रखा हुआ है नेशनल चैनल ने आंदोलन जीवी। तो अगर समाज के हकों के लिए हमें कोई भी टैग दे रहे हैं, हमें सब टैग मंजूर हैं, लेकिन हम अपने समाज के हकों के लिए, हमारे समाज की भलाई के लिए हम हर काम करेंगे जो हमारे हितों के लिए सही है समाज।
जी बिल्कुल, हमारे हितों के लिए सही है। जी, अगर मांग पूरी नहीं होती है तो क्या आगामी रणनीति क्या आप लोगों की तरफ से बनाई गई है?
देखो, एक साल हमने मौजूदा सरकार को दिया है, दो तीन साल हम इन सरकार को भी देंगे, लेकिन छोड़ेंगे बनवा के।
जी।
रणनीति का रिजल्ट यही है।
पक्का? हाँ जी।
जनप्रतिनिधि हैं, हम उनको चुन रहे हैं अपनी समस्याओं के निदान के लिए, जाते रहेंगे, दरवाज़ा खटखटाते रहेंगे और जीत जरूर लेंगे, सफल होंगे हम अपने उद्देश्य में, पीछे नहीं हट रहे, क्योंकि ये सिर्फ हमारा मुद्दा नहीं है, हरियाणा के हर एक नागरिक का मुद्दा है। और नागरिकों के मुद्दे पे जो है वो संवेदनशीलता जब हम लोगों में है, वो हमारा मुद्दा है, तो सरकार को भी संवेदनशील होना पड़ेगा।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, इसलिए कहा जाता है कि मिटा दे अपनी हस्ती को यदि कुछ मर्तबा चाहो, मिटा दो अपनी हस्ती को यदि कुछ मर्तबा चाहो, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। आज पूरा हरियाणा जहां राजनेताओं के पीछे भागा भागा दौड़ा दौड़ा फिर रहा है, वहीं ये त्रिमूर्ति अपना घर छोड़ के, अपने परिवार को छोड़ के, अपने बच्चों को छोड़ के पूरे हरियाणा की सुख समृद्धि के लिए, आने वाली पीढ़ियों के लिए, आने वाले भविष्य के लिए अपनी अपने पसीना को बहा रही हैं, अपनी मेहनत के बल पर नेताओं को जगाने की कोशिश कर रही है। अब देखना यह होगा कि आखिरकार इन त्रिमूर्ति के साथ साथ जो सैकड़ों हजारों लोग इनके साथ इस मुहिम का हिस्सा बने हुए हैं, ये मुहिम कितनी कारगर साबित होती है या फिर नेताओं की ऐसे ही चंडीगढ़ में ऐशो आराम, ऐसे ही उनकी मस्ती चलती रहेगी और हरियाणा की जनता ऐसे ही पिसती रहेगी। वीडियो जर्नलिस्ट अमित वासिस के साथ अजय लोहान, Bindas Haryana.